Crane, Crane, Crane के मीनिंग को ध्यान से समझिएगा। इसका इस्तेमाल कई तरीके से अलग-अलग मीनिंग्स के लिए किया जाता है। एक तो Crane जो होता है सारस पक्षी होता है, उसे Crane कहा जाता है, यानी कि इस तरीके का जो ये पक्षी है इसको सारस पक्षी या Crane कहा जाता है। इसके अलावा इस तरीके की वजन उठाने की, भार उठाने की जो Crane होती है उसको भी भारोत्तोलन यंत्र या Crane कहा जाता है। और इस चीज़ से, इस Crane से किसी चीज़ को उठाना भी, Crane से उठाना भी Crane कहलाता है। और इसके साथ साथ सारस की तरह गर्दन को आगे निकालना या गर्दन आगे, आगे निकालना भी Crane कहलाता है। इसको इन एग्जाम्पल सेंटेंसेस से और अच्छे से समझ लेते हैं। Crane is a kind of bird with very long legs and neck. सारस एक प्रकार का पक्षी है जिसके बहुत लंबे पैर और गर्दन होती हैं। We used a crane to lift the piano into the theatre. Piano को थिएटर में उठाने के लिए या उठाकर रखने के लिए हमने एक Crane का इस्तेमाल किया।
चैनल पे और भी वीडियोस हैं जिन्हें आप जाके देख सकते हैं। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।